हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Realme और Redmi के दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स। Redmi का है Note 10 जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, ये आपको मिल जाएगा दोस्तों अब तेरह हज़ार का। पहले बारह हज़ार का लॉन्च हुआ था, फिर साढ़े बारह हज़ार कीमत हो गई इसकी, अब इसका रेट और पाँच सौ और बढ़ गया। और दूसरी तरफ है Realme का Narzo 30 जो बिल्कुल लेटेस्ट लॉन्च कर दिया Realme ने। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में से आपको कौन से लेना चाहिए, इनके अंदर क्या-क्या खूबियां हैं, क्या-क्या कमियां हैं। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। Narzo 30 के बॉक्स पर रेट लिखा हुआ है पंद्रह हज़ार का, Note 10 पे सोलह हज़ार का, लेकिन Narzo 30 आपको मिल जाएगा साढ़े बारह हज़ार में, Note 10 तेरह हज़ार का, दोनों में पाँच सौ का फ़र्क है। चलिए देखते हैं तेरह हज़ार में Note 10 के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है mobile, इसके बाद दिया गया है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ आपको दिए गए हैं इसके कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है दोस्तों कवर, सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर इसके साथ आपको नॉर्मल ही दिया गया है। इसके बाद मिल जाती है ये वाइट कलर में डेटा केबल जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया है। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब इस mobile के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर mobile के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको काफ़ी ज़्यादा फास्ट दिया गया है। वैसे ये तकरीबन एक घंटा तीस मिनट के आसपास टाइम लेगा mobile को ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज करने में। तो चार्जिंग स्पीड वैसे फिर भी इसमें आपको काफ़ी बढ़िया ही मिल जाती है। चलिए देखते हैं अगर आप पाँच सौ रुपये और कम खर्च करते हैं तो Narzo 30 के साथ क्या क्या दिया गया है साढ़े बारह हज़ार में। तो जैसे आप इसको अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स ही मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल जिसमें दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, लेकिन ज़्यादा बेटर क्वालिटी का कवर आपको मिल जाता है Narzo के साथ। इसके बाद मिलता है mobile एक रैपर के अंदर जो मेरे पास है सिल्वर टाइप के कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको ये टाइप सी केबल दी गई है। इसकी भी लेंथ और क्वालिटी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की केबल मिल जाती है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। अब दोस्तों इसके अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक तीस वाट का फास्ट चार्जर mobile के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है, जो तकरीबन इस mobile को ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट एक घंटा दस मिनट के आसपास फुल चार्ज कर देगा। तो दोस्तों देखा जाए तो रेट के हिसाब से बॉक्स के कंटेंट्स आपको Narzo के साथ ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। वैसे तो दोनों के साथ ही अच्छे हैं, लेकिन क्योंकि पाँच सौ और कम कीमत है इसकी तो यही ज़्यादा बढ़िया है Redmi के Note 10 से, क्योंकि कम कीमत में खूबी आपको मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो सिल्वर कलर आप देख सकते हैं आपको बहुत ज़्यादा ग्लॉसी मिल जाता है Narzo 30 का, जिसमें आपको कैमरे के नीचे कुछ इस तरीके से एरो शेप में डिज़ाइन दिया गया है नीचे की तरफ, जो बहुत अच्छा लगता है। वहीं दूसरी तरफ Redmi के Note 10 का भी डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा ग्लॉसी दिया गया है। लाइट की रिफ्लेक्शन दोनों के बैक पैनल पे बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है। बाकी दोस्तों इन दोनों ही के अंदर प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है तो स्क्रैचेस आसानी से आ जाएंगे। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Redmi के Note 10 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Note 10 के अंदर बहुत बढ़िया मिल जाती है।
वहीं दूसरी तरफ Realme Narzo 30 में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 48 मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के और फ्रंट है इसका 16 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Narzo 30 के अंदर भी बहुत बढ़िया मिल जाती है। कैमरे को लेकर ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। मुझे फिर भी थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगा Redmi का Note 10। बाकी आप इन दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं अच्छे कैमरे के लिए। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Note 10 ज़्यादा पसंद आया डिज़ाइन में, हालांकि देखने में तो Narzo 30 भी बढ़िया है, लेकिन Note 10 ज़्यादा लाइट वेट है, ज़्यादा हल्का है इन दोनों में। Note 10 का वेट है 178 ग्राम के आसपास, Narzo 30 का 192 ग्राम्स। तो दोस्तों इन दोनों में थोड़ा सा ज़्यादा लाइट वेट है Note 10। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Narzo 30 में आपको 6.5 इंच की डिस्प्ले दी गई है, साढ़े छः इंच की। Note 10 के अंदर आपको 6.4 इंच की डिस्प्ले दी गई है, हल्का सा ज़्यादा बड़ा साइज़ है Narzo 30 में। बाकी दोस्तों इन दोनों के अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी में कितना फ़र्क मिलता है मैं आपको दिखा देता हूँ करीब से। उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में तो इन दोनों के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। दोस्तों यूज़र इंटरफेस को लेकर मुझे ये दोनों ही नॉर्मल लगे, बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से फीचर्स आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। लेकिन Narzo 30 में ये खूबी ज़्यादा अच्छी है, डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, यूज़ करने में ये ज़्यादा स्मूथ लगता है, जो Note 10 के अंदर आपको नहीं मिलता, नॉर्मल 60 हर्ट्ज़ का ही मिलता है। दोस्तों डिज़ाइन अगर आप देखेंगे तो दोनों में पंच होल कैमरे वाला दिया गया है डिस्प्ले में, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है दोनों के अंदर, लेकिन Note 10 के अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर जो कैमरा दिया गया है उसका साइज़ और ज़्यादा छोटा है और बीच में मिलता है इसमें। Narzo 30 में लेफ्ट साइड पर दिया गया है। कलर्स अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, Note 10 की डिस्प्ले क्वालिटी वाइज ज़्यादा बढ़िया है, कलर्स भी ज़्यादा अच्छे हैं, ब्राइटनेस भी ज़्यादा बढ़िया है। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन दोनों में अच्छा है। रिफ्रेश रेट ये Narzo में अच्छी खूबी है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है डिस्प्ले की क्वालिटी वो Note 10 में ही आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है इन दोनों में। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों में सिम के ट्रे दी गई है इस तरफ, दोनों में आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। वॉल्यूम के बटन आपको Narzo में लेफ्ट साइड पर ही दिए गए हैं सिम के ट्रे के नीचे। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो दोनों में charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। पावर के बटन्स में दोनों में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है राइट साइड पर। ऊपर से देखेंगे तो Narzo में प्लेन डिज़ाइन है, लेकिन Note 10 के अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं। ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स मिल जाते हैं। और दोस्तों इसके अंदर आपको noise cancellation mic, IR blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। टीवी वगैरह आप इससे चला सकते हैं। ये तीन खूबी इसमें आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज दोनों के अंदर आपको नॉर्मल दी गई है एक जैसी। बाकी Narzo 500 सस्ता है तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है, इसमें आपको कम कीमत में Note 10 के बराबर रैम और स्टोरेज दी गई है। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का 11 वर्जन मिल जाता है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो बैटरी आपको दोनों के अंदर दी गई है पाँच हज़ार एम एच की।
एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाता है और भी ज़्यादा बढ़िया मिलता है Note 10 के अंदर। इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो इस चीज़ के अंदर बहुत बड़ा फ़र्क है। Note 10 में आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 678 प्रोसेसर, लेकिन Narzo 30 में आपको मिल जाता है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बहुत बढ़िया चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा अच्छा है Realme का Narzo 30। प्रोसेसर इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया दिया गया है, हैवी यूज़ के लिए ये mobile ज़्यादा बढ़िया है Redmi के Note 10 से। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस में ज़्यादा बढ़िया है और आपको Redmi पे ज़्यादा भरोसा है या फिर Realme पे। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप Note 10 खरीदिएगा, यही आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। इसी के साथ अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो डिज़ाइन को लेकर दोनों बढ़िया हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं जिसका कलर आपको ज़्यादा पसंद आया हो। मुझे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा Redmi का Note 10, इसका कलर मुझे और ज़्यादा बेटर लगा, कैमरे का डिज़ाइन भी ज़्यादा अच्छा लगा। अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। बैटरी अगर आपको बढ़िया चाहिए तो आप Note 10 लीजिएगा, लेकिन चार्जर आपको थोड़ा और ज़्यादा फास्ट चाहिए तो आप Narzo 30 खरीदिएगा, इसमें आपको चार्जिंग स्पीड और ज़्यादा बेटर मिल जाती है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो आप Narzo 30 खरीदिएगा, प्रोसेसर को लेकर परफॉर्मेंस को लेकर यही ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी चाहिए तो आप Note 10 खरीदिएगा, डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो दोस्तों देखा जाए तो डिज़ाइन के अंदर दोनों बढ़िया हैं, इसी के साथ कैमरे के अंदर भी दोनों अच्छे हैं और रैम और स्टोरेज भी दोनों के अंदर बराबर दी गई है। एक में चार्जर ज़्यादा अच्छा मिल जाता है ज़्यादा फास्ट, तो दूसरे में बैटरी बढ़िया दी गई है। लेकिन फिर भी इन सारी चीज़ों के अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है दोस्तों यही है जो इन दोनों में सबसे बड़ा फ़र्क है। Narzo 30 परफॉर्मेंस को लेकर ज़्यादा बढ़िया है और Note 10 डिस्प्ले को लेकर ज़्यादा अच्छा है। बाकी सब चीज़ों में दोनों ही अच्छे हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी। बस आपको इन दोनों में से कोई सा एक इसी चीज़ को देखकर चूज़ करना पड़ेगा दोस्तों। अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो आप Note 10 के लिए जाइएगा और दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो आप Realme Narzo 30 खरीदिएगा। ये दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक एक सबसे बड़ी खूबी सबसे ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। मुझे दोस्तों इतनी ज़्यादा परफॉर्मेंस गेमिंग वगैरह जैसे नहीं करनी, तो मुझे इस वजह से डिस्प्ले की वजह से Note 10 पसंद आया। इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी और मेरे लिए डिस्प्ले मैटर करती है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये घंटे का निशान दबा के ऑल पे क्लिक कर दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।